एक घने जंगल में एक ताक्तवर शेर रहता था, जो दूसरे जानवरों को बहुत तंग करता। हर रोज वो किसी न किसी जानवर का शिकार करता, जिससे सब जानवर डरते थे। आखिरकार सब जानवरों ने मश्वरा किया कि शेर से बचने का कोई रास्ता निकाला जाए। एक दिन सब ने शेर से की कि अगर वो रोजाना एक जानवर को खुद ही उसके पास भेज दिया करें, तो शेर किसी और को नुकसान न पहुचाए। शेर ने ये शर्त मान ली। रोज एक जानवर शेर के पास जाता और इस तरह कुछ दिन शान्ती से गुजर गए। फिर खरगोश की बारी आई। चाला खरगोश ने सोचा कि वो शेर को सबक सिखाएगा। उसने जानबूच कर देर कर दी, और जब शेर के पास पहुचा तो गुस्से में भड़का हुआ, शेर चिलाया। इतनी देर क्यों हुई। खरगोश ने मासूमियत से कहा। बादशाह सलामत, मैं तो आ रहा था। लेकिन रास्ते में एक दूसरा शेर मिला, जो खुद को जंगल का बादशाह कहता है। शेर गुस्से से आग बबूला हो गया और बोला, मुझे तुरंत उस शेर के पास ले चलो। खरगोश शेर को एक गहरे कुए के पास ले गया और कहा, वो शेर कुए के अंदर है। शेर ने कुए में जहांका तो उसे अपनी ही परचाई दिखी। गुस्से में उसने कुए में कूद लगाई और डूब कर मरा। सब जानवरों ने खुशिया मनाई और चाला खरगोश की तारीफ की। बुद्धी और समझ से बड़ी से बड़ी मुश्किल को भी हल किया जा सकता है।